सन 1981 में अमिताभ बच्चन और ज़ीनत अमान अभिनीत फिल्म लावारिस के सफल समापन के बाद निर्माता निर्देशक प्रकाश मेहरा ने उसी जोड़ी को दोहराकर फिल्म ज़मीन बनाने की प्लान बनाए और इस फिल्म में उन्होंने 1978 में उनके शेल्फ्ड फिल्म shiva के बाद फिर से एक बार दुनिया के मशहूर boxer the great Muhammad Ali को एक अहम किरदार में लेने के लिए सोचा। फिल्म ज़मीन के कहानी के लेखक थे हरवंश कुमार। ज़मीन की कहानी एक प्रसिद्ध अंग्रेजी धारावाहिक रूट्स की कहानी से प्रभावित थी, लेकिन कहानी पूरी होने के बाद भी फिल्म का निर्माण कभी शुरू ही नहीं हो पाई। इसका एक अहम वजह थी मनोज कुमार द्वारा निर्मित, निर्देशित और अभिनीत 1981 की ब्लॉकबस्टर फिल्म क्रांति। क्रांति को देखने के बाद प्रकाश मेहरा और लेखक हरवंश कुमार दोनों ये देखकर हैरान हो गए कि क्रांति के कई दृश्य या सीक्वेंस रूट्स के प्रभाव में ही फिल्माए गए हैं। खास करके फिल्म क्रांति का क्लाइमैक्स रूट्स की हूबहू कार्बन कॉपी थी। प्रकाश मेहरा समझ जाते हैं कि किसी ने उनके प्रोजेक्ट ज़मीन की स्टोरी आइडिया का इस्तेमाल उनसे पहले ही कर लिया है। बाद में खुलासा ये होता है कि ज़मीन फिल्म की कहानी लिखने से पहले इसके लेखक हरवंश कुमार ने एक बार स्क्रिप्ट राइटर सलीम जावेद से कहा था कि वो अंग्रेजी धारावाहिक रूट्स के विचार से प्रेरित होकर ज़मीन फिल्म की कहानी लिखेंगे। शायद ये जानने के बाद सलीम जावेद ने रूट्स की कहानी के आधार पर फिल्म क्रांति के कहानी और स्क्रिप्ट पहले ही लिख डाली थी। प्रकाश मेहरा को एहसास होता है कि अगर इस बार उन्हें फिल्म ज़मीन की कहानी पर फिल्म बनानी है तो उन्हें कहानी और पटकथा की कई हिस्सों को संशोधित और बदलना होगा। उन्हें कहानी और स्क्रिप्ट में काफ़ी बदलाव लाने पड़ेंगे, जो लगभग असंभव है। नतीजतन 1978 में shiva के बाद 1982 में अमिताभ बच्चन और मोहम्मद अली के साथ मिलकर एक फिल्म बनाने की प्रकाश मेहरा की योजना दूसरी बार नाकामयाब हो गई। उन्होंने ज़मीन के प्रोजेक्ट को आखिरकार रद्द या शेल्व्ड घोषित कर दी। इसके कुछ साल बाद निर्माता निर्देशक रमेश सिप्पी ने 1987 में विनोद खन्ना, श्रीदेवी, संजय दत्त और रजनीकांत को लेकर सेम टाइटल ज़मीन का इस्तेमाल करके एक बड़े बजट की फिल्म बनाना शुरू किया। लेकिन अफसोस, कुछ हद तक आगे बढ़ने के बाद इस फिल्म का काम भी आखिरकार रद्द हो गया। अगर प्रकाश मेहरा की अमिताभ बच्चन और द ग्रेट मोहम्मद अली के साथ मिलकर फिल्म बनाने का योजना सफल होती तो फिल्म प्रेमियों के लिए इससे बड़ी प्राप्ति शायद और कुछ भी नहीं होती।